Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग देखेंगे Chapter 11 Our Solar System। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो लेसन में और एंजॉय कीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको लाइक भी कर दीजिएगा। और हाँ, इसके पहले के जो चैप्टर्स हैं उसका वीडियो लेसन मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। कहता है we all live on the planet earth. Okay, हम लोग जितने हैं सब रहते हैं कहाँ पे? अर्थ पे रहते हैं। और अर्थ क्या है? एक प्लेनेट है। तो हम जानेंगे हमें प्लेनेट क्या है। ओके, तो our earth is one of the 8 non planets and is a member of a large family in space. Okay, अपना जो अर्थ है ये क्या है ना, एक मेंबर है। हाँ, किसका मेंबर है? तो Solar System का। ये जो Solar System देख रहे हैं इसका एक मेंबर है। और ये जो अर्थ है ये यूनिक प्लेनेट है। यूनिक प्लेनेट हम क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इस पे जीवन संभव है। ओके, ये हम लोग जान रहे हैं। The sun is the most important member of this family. और इसमें जो सन है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है अपने आप में। क्यों? इसके पीछे क्या रीजन है? क्योंकि सन एनर्जी का सोर्स है। जितने भी प्लेनेट्स हैं सभी को एनर्जी कहाँ से मिल रहा होता है? तो सन से मिल रहा होता है। अगर अर्थ पे जीवन संभव है तो वो किसके वजह से? सन के वजह से। ओके, सन से जो लाइट आ रहा है उस लाइट के वजह से यहाँ पे संभव है जीवन। उसके बारे में आगे हम अभी देखेंगे। तो आइए थोड़ा और जानें। This family of sun and its 8 planets constitute the solar system. तो Solar System में कौन-कौन से हैं ये जान लें। तो पहला हो गया अर्थ और 8 प्लेनेट्स। तो, आ, नहीं, पहला हो गया सन और दूसरा हो गया 8 प्लेनेट्स। ओके, तो 8 प्लेनेट में अपना अर्थ भी आएगा। तो टोटल कितने हो गए? 1 प्लस 8 दैट इज 9। तो 9 मेंबर्स हो गए यहाँ पे, है ना। ये जो फैमिली है इसमें कितने मेंबर्स हो गए? 9 मेंबर्स हो गए। ओके, आइए अब हम पहले जानेंगे यहाँ पे सन के बारे में। ओके, सन के बारे में हम लोग डिटेल से जानेंगे और इसके बाद जो अपना 8 प्लेनेट्स हैं इसके बारे में भी हम लोग एक एक करके जानकारी प्राप्त करेंगे। तो पहले अभी हम लोग देखेंगे सन के बारे में। आइए हम लोग पढ़ें सन के बारे में। The sun is the central part of the solar system. Solar system के बीच का पार्ट है सन। ओके, सेंट्रल पार्ट की बात की गई है, यानी बीच में रहता है, बीच में है। Uh, it is a huge sphere of very hot gases. और ये ह्यूज स्फीयर कहने का मतलब बहुत बड़ा स्फीयर है। किसका? हॉट गैसेस का। ओके, बॉल शेप का। आप इसको कह सकते हो, आ, Ball of fire. देखिए नेक्स्ट लाइन में लिखा है we can think of it as a ball of fire. हाँ, आग का गोला, बहुत बड़ा आग का गोला। ओके, चूंकि इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। It produces light of its own, ये अपने आप में लाइट प्रोड्यूस करता है। It is thus a luminous body, और इसलिए इसको क्या बोला गया है, लुमिनस बॉडी बोला गया है। वैसे बॉडी जो अपने आप में लाइट प्रोड्यूस करते हैं उसको हम लोग कहते हैं लुमिनस बॉडी। ओके, ये भी क्लियर हो गया। It is also very large and massive as compare to all the planets. जितने भी प्लैनेट्स हैं उसके रिस्पेक्ट में, उसके साथ अगर हम लोग कंपेयर करें तो इसका साइज बड़ा होगा, यानी सभी प्लेनेट से ज़्यादा बड़ा है कौन, ये अपना सन। ओके, सन का साइज बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो फिर ये हम लोग को छोटा क्यों दिखता है? ओके, ये हम लोग के पास क्वेश्चन क्रिएट हो रहा है। तो इसका आंसर ये होगा, it appears small to us due to its very large distance from The Earth. Earth से बहुत ज़्यादा दूर होने के वजह से ये हम लोगों को स्मॉल दिखता है, यानी छोटा दिखता है। ओके, चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ की ओर मूव करते हैं हम लोग। The sun is a source of huge energy. Energy का ये बहुत बड़ा सोर्स है। कौन? Sun. It gives out energy in the form of heat and light. और ये एनर्जी हमको किस रूप में दे रहा होता है? ये एनर्जी हम लोग को देता है in the form of heat and light. हाँ, लाइट भी हम लोग को मिलता है। डे टाइम में आप देखिए आपको लाइट की जरूरत नहीं होती है। ओके, किसी भी तरह का हम लोग लाइट की आवश्यकता नहीं है। और हीट, हीट भी हम लोग को मिलता है डे टाइम में। ठंडे के दिनों में हम लोग सनलाइट में जाके बैठते हैं, हम लोग को अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि उसमें हीट मिलता है हम लोग को, वहाँ से हीट एनर्जी मिलता है। ओके, तो ये हीट और लाइट के रूप में हम लोग को एनर्जी दे रहा होता है। We call the energy received from the sun as solar energy. और ये जो एनर्जी हमको मिलता है कहाँ से? सन से, उसको हम क्या, किस नाम से जानते हैं? सोलर एनर्जी के नाम से जानते हैं। Okay, The Earth receives almost all the energy from the sun. और जो अर्थ अपना है जिस पे हम रहते हैं, वो जो एनर्जी रिसीव करता है, रिसीव करता है मतलब प्राप्त करता है, वो कहाँ से प्राप्त करता है? तो सन से प्राप्त करता है। ओके, आइए थर्ड पैराग्राफ की बात करेंगे। The sun is essential for growth. The sun is essential for growth and maintenance of all forms of life on The Earth. Earth पे जो जीवन है, आप जानते हैं कि अर्थ पे जीवन संभव है, तो जितने भी तरह के जीव यहाँ पे रहते हैं उसका जीवन संभव है किसके वजह से? तो सन के वजह से। हाँ, sun is essential for growth and maintenance Of all forms of life on earth. Earth पे जितने भी जीवन हैं वो सबका मेंटेनेंस और ग्रोथ का कारण कौन है? तो सन है। अगर सन नहीं होगा तो यहाँ पे जीवन संभव नहीं होगा। कहाँ पर? अर्थ पे। ओके, ये हम लोग जान गए। नेक्स्ट है all living beings whether plants और एनिमल्स, चाहे हम जिसकी भी बात करें, प्लांट्स की बात करें या एनिमल्स की बात कर लें, depends depend on the sun for their food. वो अपने फूड के लिए किस पे निर्भर करते हैं? सन पे ही निर्भर करते हैं। अगर सन नहीं होगा तो किसी को फूड आइटम नहीं मिल सकता है, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो। आप समझ लीजिए, अगर फूड आइटम नहीं मिलेगा तो कोई भी अपने आप को सर्वाइव नहीं कर पाएगा। ओके, ये हम लोग समझ गए। नेक्स्ट है plants make their plants make their food in the presence of sunlight. हम लोग ये जानते हैं कि जितने भी प्लांट्स हैं, ग्रीन प्लांट्स, वो अपना फूड खुद से प्रिपेयर कर लेते हैं। किसके प्रेजेंस में? तो सनलाइट के प्रेजेंस में। और इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं फोटोसिंथेसिस। ये हम लोग जान रहे हैं। ओके, तो फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें ग्रीन प्लांट्स अपना फूड खुद से अपना फूड खुद से प्रिपेयर कर लेते हैं। किसके प्रेजेंस में? सनलाइट के प्रेजेंस में। अब देखिए, all other animals get their food directly और इनडायरेक्टली फ्रॉम प्लांट्स। और जितने भी दूसरे एनिमल्स हैं वो अपना फूड कहाँ से प्राप्त करते हैं? वो अपना फूड प्राप्त कर रहे होते हैं प्लांट से। आप जरा इमेजिन कीजिए कि आप जो फूड आइटम खाते हैं, आप जो भी फूड आइटम लेते हैं वो आप कहाँ से आता है? वो आपका कहाँ से आता है? तो प्लांट से आता है। आप जरा सोचिए कि प्लांट से कैसे आता है। कोई भी फूड आइटम के बारे में आप सोचिए, है ना। आप अगर राइस की बात करेंगे तो राइस कहाँ से आ रहा है? प्लांट से आ रहा है। अगर आप वेजिटेबल्स की बात करते हैं तो वो कहाँ से आता है? प्लांट से आता है। अगर आप फ्रूट्स की बात करते हैं तो वो कहाँ से आता है? प्लांट से आता है। ओके, तो इस तरह से आप देख लीजिए कि जितने भी तरह के फूड आइटम हम लोग लेते हैं वो कहाँ से आ रहा है ना? प्लांट से आ रहा है। और प्लांट्स अपना फूड कैसे प्रिपेयर कर रहे हैं? तो सनलाइट के प्रेजेंस के कारण। अगर सनलाइट है तो प्लांट्स अपने आप को सर्वाइव किए हुए हैं, अपने आप को जीवित रखे हुए हैं और हम लोगों को फूड आइटम मिल रहा है। अब जरा सोचिए कि अगर सन नहीं होगा, सन नहीं होगा तो प्लांट्स जीवित नहीं होंगे, प्लांट्स जीवित नहीं होंगे तो जितने भी एनिमल्स हैं वो, वो भी जीवित नहीं रहेंगे। ओके, इसलिए कहा गया है कि सन जो है ना वो आपका ग्रोथ एंड मेंटेनेंस के लिए ज़रूरी है। किसके लिए? तो जितने भी जीवन है अर्थ पे उसके लिए। ओके, ये चीज़ क्लियर हो गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है ये थर्ड पैराग्राफ। हाँ, इसको आप बार बार रिवाइज कीजिए। चलिए अब हम थोड़ा और बात कर लेते हैं। We use solar energy in many ways. Sun से जो एनर्जी आ रहा है इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं सोलर एनर्जी। अब इस एनर्जी का हम लोग उपयोग कैसे करते हैं? तो देखिए, we use solar energy in many ways. किस तरह से यूज करते हैं? तो पहला हम यहाँ देखेंगे, Solar cookers and solar geysers are used for cooking food and getting hot water. तो आप देखिए सोलर कुकर जो है ना, इसका इस्तेमाल होता है किस लिए? फूड आइटम को पकाने के लिए। और ये जो अपना सोलर गीजर है, इसका यूज किस लिए होता है? तो हॉट वाटर को प्राप्त करने के लिए। ओके, तो इस तरह से इसका इस्तेमाल हो रहा है। और भी देखिए uses, we also have solar cells. हाँ, सोलर सेल्स का आप नाम सुने होंगे या देखे भी होंगे। ओके, तो सोलर सेल्स का क्या काम है ना, सनलाइट में जो एनर्जी है उसको इलेक्ट्रिक एनर्जी में चेंज कर देता है। ओके, तो ये सोलर एनर्जी का यूज करके आ, उसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। These are used in devices like calculators, wrist watches, हाँ इसमें यूज हो रहा है। They are also used in man made satellites and space vehicles. तो स्पेस में जो स्पेस जाने के लिए जो व्हीकल डिजाइन होता है उसको हम लोग कहते हैं स्पेस व्हीकल। ओके, अंतरिक्ष यान। हाँ, जो भी साइंटिस्ट होते हैं, एस्ट्रोनॉट, वो अंतरिक्ष में जाते हैं, स्पेस में जाते हैं, किसके हेल्प से? तो स्पेस व्हीकल के हेल्प से। तो स्पेस व्हीकल में क्या यूज किया जाता है? सोलर सेल लगाया जाता है। और ये सोलर सेल क्या काम करता है? उसको एनर्जी देता है। और दूसरा, ये जो सैटेलाइट है, है ना, मैन मेड सैटेलाइट, उसमें भी सोलर सेल का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, तो ये चीज़ें होगी, यूजेज हो गया सोलर एनर्जी का। अब हम आगे देखेंगे, एक लाइन और है यहाँ पे, they also provide electricity in many remote areas. Remote areas कहने का मतलब जो एरिया अभी डेवलप नहीं हुआ है, जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी अभी पहुँचा नहीं है, उस एरिया को हम लोग रिमोट एरिया कह सकते हैं। ओके, और वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी अगर चाहिए तो उसके लिए हम लोग को क्या यूज़ करना पड़ेगा? सोलर सेल यूज़ करना पड़ेगा। सोलर सेल यूज़ करके हम वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये चीज़ें था जो यूजेज था अपना सन का। तो आप देख सकते हैं कि सन बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट हो गया अपना Solar System का। ओके, नेक्स्ट पेज पे हम लोग आते हैं। देखिए ये कहा गया है do you know, हाँ ना, कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज हम लोग को देना चाह रहा है। तो आइए हम बात कर लेते हैं। The sun being so essential for evolution and propagation of life on The Earth has been worshipped as a god by almost all the ancient civilizations. तो मतलब पहले के जो पीपल है, आज के भी दिन में भी, आज भी लोग है ना सन को एज ए गॉड के रूप में मानते हैं। ओके, अब देखिए लास्ट लाइन पढ़ता हूँ मैं। The Hindu mythology speaks of sun as Suryadev, है ना, हिंदू परंपरा के अनुसार सन को क्या माना जाता है? सूर्य देव के रूप में माना जाता है और सूर्य देवता के रूप में उसकी पूजा की जाती है। किसकी? सन की। ओके, तो एज ए गॉड इसको ट्रीट किया गया है, क्योंकि ये इतना एसेंशियल है हमारे लिए, हाँ, इस वजह से इसको आ, हिंदू परंपरा के अनुसार गॉड के रूप में ट्रीट किया जाता है, माना जाता है। ओके, ये हम लोग समझ गए।
सन की पूजा भी की जाती है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है सन के बाद आता है प्लैनेट्स। तो आइए हम प्लैनेट्स के बारे में थोड़ा सा जानकारी लेते हैं और इसके बाद एक एक करके सारे प्लैनेट्स के बारे में हम लोग देखेंगे। तो पहले हम लोग यहाँ से स्टार्ट कर लें। ये हमारे पास है planet. Okay, planets are almost spherical. Spherical कहने का मतलब गोल है ना, जैसा आप बॉल देखते हैं उस शेप का है। तो प्लैनेट्स का साइज, प्लेनेट का शेप कैसा हो गया, स्फेरिकल शेप हो गया। आर सेलेस्टियल बॉडीज है ना, celestial bodies which move around the sun. Sun के चारों ओर ये मूव करते हैं। तो जितने भी प्लैनेट्स हैं वो सन के चारों तरफ मूव करते हैं, यानी उसके ओर चक्कर लगाते रहते हैं, सन के सन का चक्कर काटते रहते हैं। Okay, this movement is known as revolution. और ये जो मूवमेंट है इसको हम लोग क्या कहते हैं, रिवोल्यूशन कहते हैं। यानी प्लेनेट सन के चारों ओर चक्कर लगाते हैं और ये जो मोशन है इसको हम लोग क्या कहते हैं, रिवोल्यूशन कहते हैं। Each planet revolves around the sun in a definite path. Each planet, each planet revolves around the sun in a definite path. जितने भी प्लेनेट है सब अपने अपने रास्ते में घूमते हैं सन के चारों ओर। उसका अपना एक रास्ता फिक्स है, वो रास्ता वो चेंज नहीं करते हैं। This path is nearly circular in shape and is known as the orbit of the planet. और ये जो पाथ है ये किस तरह का है, नियरली सर्कुलर है और इसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑर्बिट कहते हैं। तो जितने भी प्लेनेट हैं उसका अपना अपना रास्ता है और उसका वो क्या कहलाएगा, ऑर्बिट कहलाएगा। Planets do not have light of their own. जितने भी प्लेनेट हैं उसका अपना लाइट नहीं है, है ना, उसके पास अपना लाइट नहीं है, तो हम उसको क्या कह सकते हैं, नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट। जिसके पास अपना लाइट होता है उसको हम लोग लुमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं, लेकिन जिसके पास अपना लाइट नहीं है उसको हम नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट कहेंगे। तो प्लेनेट्स कैसे ऑब्जेक्ट हो गए, नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट हो गए। Their observed brightness is only due to the sunlight reflected by them. जो प्लेनेट हमको चमकता हुआ दिखता है वो किसके वजह से दिखता है, तो सनलाइट को वो रिफ्लेक्ट करता है और सनलाइट को रिफ्लेक्ट करता है, इसलिए वो चमकता हुआ हमको दिख रहा होता है। चलिए अब बात करेंगे यहाँ पे और भी हमारे पास आ गया है डू you know. Okay, कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज हम लोग जानेंगे। तो ये है एस्ट्रोनॉमर। एस्ट्रोनॉमर हम लोग किसको कहते हैं, जो प्लेनेट के बारे में जानकारी हासिल करता है उसको हम एस्ट्रोनॉमर कहते हैं। ओके, तो यहाँ पे एस्ट्रोनॉमर है जॉन केपलर, जर्मन, हाँ जर्मनी का रहने वाला। Okay, found that orbits of planets were not exactly circles. हाँ, उसने क्या पाया कि जितने भी जितने भी प्लेनेट्स हैं उसका जो ऑर्बिट है वो सर्कुलर नहीं है, यानी सर्कल के जैसा नहीं है, एग्जैक्टली सर्कुलर नहीं है। As considered by Aristotle and Copernicus. तो कॉपरनिकस और एरिस्टोटल ये एस्ट्रोनॉमर ही थे जिसने ये कंसिडर किया था कि जो ऑर्बिट है, ऑर्बिट है जो प्लेनेट्स का वो कैसा है, वो आपका सर्कुलर है। लेकिन यहाँ पे केपलर का कहना है कि जो ऑर्बिट्स हैं वो सर्कुलर नहीं है, सर्कल के जैसा नहीं है। तो कैसा है वो बता रहा है, but were more like flattened egg, है ना, थोड़ा सा एग का शेप कैसा होता है, इस तरह से चपटा, हाँ वो शेप का है क्या orbit. Okay, such flattened egg like shape are referred to as ellipses. Okay, और इसको क्या नाम दिया गया है, ellipses. According to Kepler the path of a planet around the sun that is its orbit is elliptical in shape. तो देख लीजिए केपलर के अनुसार जो ऑर्बिट है यानी कि पाथ, हाँ ऑर्बिट यानी कि पाथ, वो कैसा है, वो इलिप्टिकल शेप का है। इलिप्टिकल शेप कहने का मतलब थोड़ा सा चपटा अंडाकार शेप का है। ओके, सर्कुलर नहीं है। With the sun at its focus, और सन कहाँ पर है, तो उसके बीच में यानी कि एक फोकस पे लोकेटेड है। ओके, तो ये था हमारा सन के बारे में कुछ, आ, पाथ के बारे में, जो ऑर्बिट है उसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज जिसको हम लोग ध्यान में रखेंगे। तो सिंपल वे में हम लोग ये जान लें कि जो पाथ ऑर्बिट है वो कैसा है अपना, वो इलिप्टिकल है, है ना, अंडाकार शेप का है। ये हम लोग लर्न कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ को देखते हैं। There are eight planets in our solar system, all these planets are at different distances from the sun. तो कितने प्लेनेट्स हैं, एट प्लेनेट्स हैं हमारे Solar System में, और जितने भी प्लेनेट्स हैं सबका डिस्टेंस क्या है ना, अलग अलग है। कहाँ से, सन से, हाँ उसका डिस्टेंस सन से अलग अलग है, सब एक ही डिस्टेंस पे नहीं है। The planets of the solar system in increasing order of their distances from the sun are. Increasing order of distance मतलब जिस डिस्टेंस जिसका बढ़ता जा रहा है उसके अनुसार यहाँ पे हम लोग दिया गया है। तो पहला नंबर पे क्या है ना, पहला नंबर पे है मरकरी, दूसरा पर है वेनस। तो आप यूँ कह सकते हैं कि सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा प्लेनेट है, मरकरी। उसके बाद दूसरा डिस्टेंस के अनुसार कौन है, वेनस, और तीसरा कौन है, तो अपना अर्थ, और चौथा हो गया मार्स, और फिफ्थ हो गया जुपिटर, और इस तरह से और भी आगे हम जा सकते हैं। सिक्स में हो गया सैटर्न, सेवेंथ में हो गया यूरेनस, और एट में हो गया नेपच्यून। ये डिस्टेंस के अकॉर्डिंग इसको अरेंज किया गया है। और इसमें से हम लोग कौन से प्लेनेट पर रहते हैं, अर्थ पे हम लोग जान रहे हैं, चूंकि इसको यूनिक प्लेनेट कहा गया है।
आइए यहाँ पिक्चर में देख लें। ये देखिए लेफ्ट साइड में हम लोग देख रहे हैं बड़ा सा बिग बॉल फायर का, है ना, गैस का गोला है जिसको हम लोग सन कहते हैं। तो सन को यहाँ पे दिखाया गया है और सन से पहले नज़दीक में कौन है ये? मरकरी, फिर वेनस, फिर अर्थ, फिर मार्स, फिर जुपिटर, फिर Saturn, Uranus and then Neptune. Okay, तो ये टोटल कितने प्लेनेट हो गए? टोटल हो गए एट प्लेनेट्स। ओके, तो ये Solar System का डायग्राम आप बनाइएगा, हाँ ना, आप डायग्राम बनाइए, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। और ये इंटरेस्टिंग डायग्राम है, आपको आनंद आएगा जब आप बनाएंगे। तो यहाँ से हमारा स्टार्ट हो जाता है। Let us now learn more about these planets. अब यहाँ से हम लोग एक एक करके सारे प्लेनेट्स के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो पहला अपना क्या है? मरकरी, और फिर इस तरह से आगे अपना आएगा वेनस और फिर अर्थ। तो इसके बारे में ना हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेसन में सीखेंगे। ओके, तो आज के वीडियो लेसन में बस इतना ही। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.